Welcome back in sociology classes. Today in this class we will learn about secularization. In this lecture we will discuss on the meaning and definition of secularization, essential elements or characteristics of secularization, factors of secularization and impacts of secularization on Indian society. हम इस लेक्चर के शुरुआत करते हैं। पग एंड पेरी ने कहा था कि भारतीय समाज है वो विश्व का सबसे चौथा धार्मिक, धार्मिकता वाला देश है। वो यहाँ के पिचासी प्रतिशत लोग मानते हैं कि उनके जीवन में धर्म का बहुत अधिक महत्व है। तो इस आधार पर भारत की यदि बात करें तो भारत में धर्मनिरपेक्षता का अर्थ सर्वधर्म समभाव है। भी सभी धर्मों के लोग आपस में मिलकर रहते हैं और एक दूसरे के धर्म का सम्मान करते हैं, इज्जत करते हैं, यही धर्मनिरपेक्षता है। या हम राजनीतिक भाषा में यदि बात करें तो राज्य किसी भी धर्म को वरीयता नहीं देता, राज्य के लिए कोई धर्म नहीं है, यही धर्मनिरपेक्षता है। जैसे हिंदू, जैन, बुद्ध, सिख, इस्लाम या क्रिश्चियन सभी है, वो सभी मिलजुल कर भारत का निर्माण करते हैं, या ये सभी एक दूसरे के धर्मों का सम्मान करते हैं, सभी धर्म सम्मान है। इसीलिए पग एंड पेरी ने कहा था कि भारत के अंदर धर्मनिरपेक्षीकरण का अर्थ सर्वधर्म समभाव है। परंतु यदि हम विस्तृत अर्थ में इसकी चर्चा करें तो धर्मनिरपेक्षीकरण एक प्रक्रिया है। कैसी प्रक्रिया है? अंधविश्वास, व्यक्ति के विचारों को अंधविश्वास से तर्क की ओर लाने की। तो अंधविश्वास से तर्क की ओर लाने की प्रक्रिया को धर्मनिरपेक्षीकरण कहा जाता है, क्योंकि व्यक्ति परंपरागत भारतीय समाज था, वहाँ पर अंधविश्वासों का, जादू टोनों का, धर्म का बोलबाला था। व्यक्ति किसी भी घटनाओं की, चाहे सामाजिक घटना हो, चाहे मानवीय घटना हो, चाहे भौतिक घटना हो, उनकी व्याख्या धर्म के आधार पर करता था। परंतु धर्मनिरपेक्षीकरण उन घटनाओं की व्याख्या तर्क या वैज्ञानिकता के आधार पर करने पर जोर देता है। इसका मतलब अंधविश्वास से मनुष्य को अंधविश्वास से विज्ञान की ओर मोड़ने की प्रक्रिया धर्मनिरपेक्षीकरण कहलाती है। आइए विस्तार से जानते हैं Meaning and definition of secularization. तो यहाँ पर हम जानते हैं इसका अर्थ क्या है। भारत में सामाजिक परिवर्तन लाने में धर्मनिरपेक्षीकरण की प्रक्रिया ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। इसका मतलब जो सामाजिक परिवर्तन हुए हैं उसमें औद्योगिकरण ने, नगरीकरण ने, आधुनिकीकरण ने, वैश्वीकरण ने अपना अपना योगदान दिया, परंतु जो भूमिका धर्मनिरपेक्षीकरण ने निभाई वो सबसे अहम है। धर्मनिरपेक्षीकरण का अर्थ पहले जिन वस्तुओं को धार्मिक दृष्टि से देखा जाता था उन्हें अब तार्किक व लौकिक दृष्टि से देखा जाने लगा। इसका मतलब पहले परलौकिक आधार पर घटनाओं की व्याख्या की जाती थी, भी परलोक में, उस लोक में, इस दुनिया से परे, इसके आधार पर घटनाओं की व्याख्या की जाती थी और सर्वशक्तिमान या सुपर नेचुरल पावर में विश्वास किया जाता था। परंतु धर्मनिरपेक्षीकरण घटनाओं की व्याख्या घटनाओं को सुपरनेचुरल या सर्वशक्तिमान ईश्वर की दृष्टि से न देखकर तार्किक और लौकिक दृष्टि से देखता है, सांसारिक दृष्टि से देखता है। जैसे पहले ये माना जाता था कि यदि लड़कियों को पढ़ाया जाएगा, जो लड़की जितनी ज़्यादा पढ़ेगी वो उतनी जल्दी विडो हो जाएगी, विधवा हो जाएगी। वो कैसा दृष्टिकोण था? वो धार्मिक दृष्टिकोण था, वो परंपरागत दृष्टिकोण था, वो अंधविश्वासों पर आधारित दृष्टिकोण था और लोग अपनी लड़कियों को पढ़ाते नहीं थे इस डर से कि उनकी लड़कियाँ वो जल्दी विडो न हो जाए। आज के संदर्भ में यदि हम सोचते हैं तो ये बात हमें बहुत अटपटी लगती है भी शिक्षा का, लड़की की एजुकेशन का और उसके विडो होने का क्या कनेक्शन है आपस में। तो आज हम इस बात को नकारते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि हम धर्मनिरपेक्षीकरण की प्रक्रिया के माध्यम से अंधविश्वास से तर्क की ओर लौटे हैं और धर्मनिरपेक्षीकरण अंधविश्वास से विज्ञान की ओर लौटने की एक प्रक्रिया है। तो धर्मनिरपेक्षीकरण वह प्रक्रिया है जिसमें धार्मिक व परंपरागत व्यवहारों के स्थान पर तार्किक दृष्टिकोण अपनाया जाता है और तर्कहीन व्यवहारों को छोड़ दिया जाता है। ऐसी घटनाएँ, ऐसे तथ्य जिनके पीछे कोई लॉजिक नहीं है, उनका अध्ययन इसमें नहीं किया जाता, उनकी तरफ ध्यान नहीं दिया जाता। सामाजिक जीवन के प्रत्येक पक्ष धीरे धीरे, प्रत्येक पक्ष में धीरे धीरे धर्म का महत्व कम होने की प्रक्रिया धर्मनिरपेक्षीकरण कहलाता है। कम होने का मतलब क्या हुआ? जादू टोनों का या फिर अंधविश्वास का या फिर सुपरनेचुरल पावर का, इनमें विश्वास कम होने की प्रक्रिया है ना, वो क्या कहलाती है? धर्मनिरपेक्षीकरण। अब धर्मनिरपेक्षीकरण का मतलब आप सीधा सा समझिएगा भी व्यक्ति का, व्यक्ति की सोच का वैज्ञानिक बढ़ने की प्रक्रिया है, वो धर्मनिरपेक्षीकरण कहलाता है। पहले हम किसी भी घटना की व्याख्या किसके आधार पर करते थे? धर्म के आधार पर। कोई घटना घटित होगी तो हम क्या कहते थे कि ऊपर वाले की मर्जी है। और यदि बहुत ज़्यादा कोई प्राकृतिक आपदा आ गई तो हम क्या कहते थे? ये भी ऊपर वाले की मर्जी है। जैसे भूकंप आता था तो उस समय क्या प्रचलन होता था कि कोई नीचे बेल है, बेल या सांड, उसने अपने सींग के ऊपर पृथ्वी को हटा रखा, ले रखा है और जब वो थक जाता है, एक सींग से दूसरे सींग पर पृथ्वी को लेकर आता है तो भूकंप आता है, पृथ्वी कांपती है। ये क्या था? ये अंधविश्वास था, धर्म के आधार पर फैलाई गई विचारधारा थी। परंतु अब हम लॉजिक के आधार पर सोचते हैं तो पाते हैं कि वो तो पृथ्वी के नीचे प्लेटों के आपस में टकराने या एक दूसरे पर ओवरलैप होने के कारण भूकंप आता है। तो इसका मतलब क्या हुआ? अब हम विज्ञान के आधार पर, तर्क के आधार पर और घटना के कार्यकारण संबंधों के आधार पर व्याख्या करते हैं। तो ये दृष्टिकोण ये क्या कहलाएगा? धर्मनिरपेक्ष दृष्टिकोण कहलाएगा। अतः धर्मनिरपेक्षीकरण आध्यात्म या परंपरागत समाज से धर्मनिरपेक्ष समाज बनने की प्रक्रिया है। अब यहाँ पर आप देखिएगा, ये एक छोटा सा डायग्राम हमने बनाया है। प्राचीन समाज कैसा था? प्राचीन समाज के अंदर अंधविश्वासों का बोलबाला था, जादू टोनों का बोलबाला था। हर एक घटनाओं की व्याख्या धर्म के आधार पर की जाती थी, चाहे वो मानवीय घटना हो, चाहे सामाजिक घटना हो, चाहे भौतिक घटना हो, कोई भी घटना घटित होगी उसको धर्म के साथ जोड़ा जाता था और पूरी दुनिया, पूरा समाज उसका आँख मूंद कर विश्वास करता था। तो ये धर्मनिरपेक्षीकरण है, ये एक प्रक्रिया है, ये एक ऐसी प्रोसीजर है जो थियोलॉजिकल सोसाइटी को सेक्युलर सोसाइटी में परिवर्तित करती है। इसका मतलब a process which change theological society into secular society is called secularization. भी धर्मनिरपेक्षीकरण एक ऐसी प्रक्रिया है जो आध्यात्मिक, परंपरागत या प्राचीन समाज को आधुनिक या फिर धर्मनिरपेक्ष समाज में परिवर्तित कर देती है। तो धर्मनिरपेक्षीकरण परंपरागत समाज को आधुनिक बनाने की एक प्रक्रिया है। बस क्लियर। इसके पश्चात देखिएगा, धर्मनिरपेक्ष समाज विज्ञान और तकनीकी पर आधारित है। धर्मनिरपेक्ष समाज जो आज का समाज है वो विज्ञान और तकनीकी पर आधारित है। आज बारिश होती है तो हम ये नहीं समझते भी इंद्र भगवान खुश हुआ है, इंद्र भगवान ने की है। इसके पीछे साइंटिफिक रीजन है। वाष्पीकरण होगा, संघनन होगा, उसके पश्चात बरसात होगी, उसके आधार पर हम सोचते हैं। तो धर्मनिरपेक्ष समाज विज्ञान और तकनीकी पर आधारित है, जबकि प्राचीन समाज अंधविश्वास व धर्म पर आधारित था। ये प्राचीन समाज अंधविश्वास और धर्म पर, और इसको हमें कैसे में बदलना है? इसको हमें बदलना है विज्ञान और तकनीकी पर आधारित समाज को, और इस परंपरागत समाज को विज्ञान और तकनीकी पर आधारित समाज में बदलने की जो एक प्रक्रिया है वो क्या कहलाएगी? सेकुलराइजेशन या धर्मनिरपेक्षीकरण कहलाएगी। आगे हम बढ़ते हैं, meaning and definition of secularization. तो यहाँ पर आप देखिएगा, धर्मनिरपेक्षीकरण शब्द का प्रयोग सबसे पहले ब्रिटिश लेखक जॉर्ज जैकब होलियोक ने अठारह सौ इक्यावन में किया था, 1851 में। भारत में धर्मनिरपेक्षीकरण की नीति की तीन विमाएं हैं, थ्री डायमेंशन है। व्यक्तिगत स्तर पर व्यक्ति है वो खुद कैसे सोचता है, उसका खुद का दृष्टिकोण कैसा है, कोई भी घटना घटित हुई उसके पीछे समाज का दृष्टिकोण कैसा है और राज्य का, सरकार का दृष्टिकोण या सरकार का नजरिया कैसा है। तो धर्मनिरपेक्षीकरण के भारत के अंदर तीन विमाएं हैं, तीन साइड है। धर्मनिरपेक्षीकरण की प्रक्रिया का भारत में जो मूल्यांकन किया जाता है वो दो स्तरों पर किया जाता है, राज्य स्तर पर political level, at political level and at a social level. भी कोई भी घटना है उसका पर समाज है वो कैसे उसको लेता है, उसके प्रति समाज का दृष्टिकोण वैज्ञानिक है या नहीं, या फिर राजनीतिक है, सरकार है उसका दृष्टिकोण वैज्ञानिक है नहीं, इन दोनों आधारों पर उनका मूल्यांकन किया जाएगा। जैसे अस्पृश्यता थी, छुआछूत थी। समाज तो उसको सही मानता था, परंतु राजनीति या सरकार है वो उसको सही नहीं मानता था। और समाज कहता था एक जाति विशेष या निम्न जाति को हाथ लगाने मात्र से अपवित्र हो जाता है व्यक्ति। और राजनीति या सरकार क्या कहती थी, सभी लोग बराबर हैं। तो यहाँ पर जब हम मूल्यांकन करते हैं तो सामाजिक स्तर पर तो धर्मनिरपेक्ष नहीं था, परंतु राजनीतिक स्तर पर धर्मनिरपेक्ष था। पग और पेरी क्या कहते हैं, भारत दुनिया में चौथा सबसे अधिक धार्मिक देश है, जहाँ पिचासी प्रतिशत लोग मानते हैं कि धर्म उनके जीवन में अहम भूमिका निभाता है। भारत में सर्व धर्म, इसीलिए भारत में सर्वधर्म समभाव वाला धर्मनिरपेक्षीकरण है। सर्वधर्म समभाव का मतलब हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, ये सभी लोग आपस में, सभी धर्मों के लोग एक दूसरे को सम्मान भाव से देखते हैं, एक दूसरे के धर्म की इज्जत करते हैं। धार्मिक कट्टरता कम हुई है, मतलब कूप मेंढक से वो बाहर निकले, क्योंकि पहले यातायात और संचार के साधन थे नहीं, लोग दूसरों के संपर्क में आए नहीं थे, इसीलिए अपने ही धर्म को श्रेष्ठ मानते थे। परंतु यातायात और संचार के साधनों का विकास होने के कारण सामाजिक गतिशीलता बढ़ी, लोग एक दूसरे के धर्मों के लोग आपस में संपर्क में आए और उन्होंने एक दूसरे के धर्म की अच्छाइयों और बुराइयों को जाना और उसे स्वीकार भी किया, जिससे धार्मिक सहनशीलता बढ़ी, धार्मिक कट्टरता कम हुई और सर्वधर्म समभाव बढ़ा। व्यक्ति के विचारों में धार्मिकता से तार्किकता की ओर ले जाने की प्रक्रिया, व्यक्ति के विचारों को धार्मिकता से तार्किकता की ओर ले जाने की प्रक्रिया ही क्या कहलाएगी, धर्मनिरपेक्षीकरण कहलाएगी। ब्रायन विल्सन क्या कहते हैं, डेफिनेशन हम देख लेते हैं। ब्रायन विल्सन, धर्मनिरपेक्षीकरण एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें धार्मिक सोच, मतलब धर्म के आधार पर सोचना या घटनाओं की व्याख्या करना, धार्मिक क्रियाओं व धार्मिक संस्थाओं का सामाजिक महत्व कम होता जाता है। कि धर्मनिरपेक्षीकरण ऐसी प्रक्रिया है जिसमें धार्मिक सोच, धार्मिक क्रियाओं व धार्मिक संस्थाओं का सामाजिक महत्व कम होता जाता है। तो वहीं क्लीबर्ट व मूर क्या कहते हैं, मानवीय कार्यों में धर्म की भूमिका के संबंध में तार्किक भाव द्वारा स्थान ग्रहण करना। इसका मतलब जो धर्म है उसकी जगह पर तर्क ने स्थान ग्रहण किया, अर्थात धार्मिक विश्वासों व क्रियाओं का स्थान गैर धार्मिक क्रियाओं व विश्वासों द्वारा ले लेना ही धर्मनिरपेक्षीकरण है। तो क्लीबर्ट मूर ने क्या कहा है, भी धार्मिक विश्वासों व क्रियाएँ हैं, इनकी जगह पर गैर धार्मिक विश्वासें या क्रियाएँ आ जाएगी, यही प्रक्रिया क्या क्या कहलाएगी, धर्मनिरपेक्षीकरण कहलाएगी। तो वहीं डॉक्टर राधाकृष्ण जी क्या कहते हैं, धर्मनिरपेक्षीकरण धार्मिक निरपेक्षता और धार्मिक सह अस्तित्ववाद है। धर्मनिरपेक्षीकरण धार्मिक निरपेक्षता और धार्मिक सह अस्तित्ववाद है। उपरोक्त इसका मतलब क्या हुआ, धर्मनिरपेक्षता ऐसी है जिसमें सभी धर्म है, उनका अस्तित्व साथ साथ में, साथ मिलकर सभी धर्म रहते हैं। उपरोक्त परिभाषाओं के आधार पर स्पष्ट है कि धर्मनिरपेक्षीकरण अंधविश्वास आधारित धार्मिक समाज को तर्क आधारित धर्मनिरपेक्ष समाज में बदलने की एक प्रक्रिया है, जो स्वतंत्र ज्ञान, मतलब free knowledge and free thoughts तथा तर्क आधारित व्यवहार को बढ़ावा देती है। एक ऐसी प्रक्रिया जो स्वतंत्र ज्ञान, स्वतंत्र विचार व तर्क आधारित व्यवहार को बढ़ावा देती है। इस प्रक्रिया में राजा राममोहन राय, दयानंद सरस्वती, महात्मा गांधी जैसे महान व्यक्तियों द्वारा चलाए गए सुधार आंदोलनों, शिक्षा, पश्चिमी संस्कृति, नगरीकरण, औद्योगिकरण, वैश्वीकरण व सरकारी प्रयासों आदि का अहम योगदान रहा है। अब हम Essential elements of secularisation के बारे में पढ़ते हैं। भी Secularization है, इनके आवश्यक तत्व कौन कौन से हैं। तो शुरुआत करते हैं धार्मिक मूल्यों का ह्रास। और ये characteristics आ जाए चाहे Essential elements आ जाए, दोनों एक ही बात है, आपको यही इसमें एक्सप्लेन करना है। पहला है डिक्लाइन ऑफ रिलीजियस नॉर्म्स, धार्मिक मूल्य है उनका ह्रास होगा, उसमें कमी आएगी। अब इसके साथ साथ धार्मिक कट्टरता में कमी आएगी और धार्मिक संकीर्णता में कमी आएगी। अब व्यक्ति धर्म के आधार पर नहीं सोचता, जब व्यक्ति धर्म के आधार पर नहीं सोचकर तर्क के आधार पर, वैज्ञानिकता के आधार पर सोचने लगता है और जो भी घटना है उन घटनाओं की व्याख्या जो करता है वो धर्म के आधार पर करता है, मतलब सॉरी तर्क के आधार पर करता है। धार्मिक और सामाजिक घटनाओं की व्याख्या में धर्म का कोई महत्व नहीं होता। इसका मतलब धार्मिक मूल्यों में काफ़ी ह्रास आती है, कमी आती है। तर्क का महत्व, ज्यों ज्यों धार्मिक मूल्यों में ह्रास आएगी, धार्मिक मूल्यों का पतन होगा, तर्क और बुद्धिवाद का महत्व बढ़ जाएगा और व्यक्ति सामाजिक, धार्मिक या मानवीय घटनाएं उनकी व्याख्या धर्म के आधार पर न करके तर्क, बुद्धि या ज्ञान के आधार पर करना शुरू कर देता है। डिफरेंशिएशंस, विभेदीकरण। धर्म धर्म धर्मनिरपेक्षीकरण की एक महत्वपूर्ण विशेषता है कि धर्मनिरपेक्षीकरण में विभेदीकरण की प्रक्रिया चलती है। विभेदीकरण की प्रक्रिया का तात्पर्य ये है कि इससे समाज में समाज के विभिन्न पहलू, आर्थिक, राजनीतिक, धार्मिक, सामाजिक आदि सभी एक दूसरे से अलग-अलग हो जाते हैं। भी आर्थिक पक्ष अलग हो गया, राजनीतिक अलग हो गया, धार्मिक अलग हो गया, सांस्कृतिक अलग हो गया, सामाजिक अलग हो गया। पहले ये सभी पक्ष धर्म के अंतर्गत थे। इन सभी पक्षों की आर्थिक, राजनीतिक, धार्मिक, सामाजिक की व्याख्या धर्म के आधार पर की जाती थी। धार्मिक नियमों के अनुसार ये फंक्शंस करते थे, कार्य करते थे। और ये जो सभी क्षेत्र है, अलग-अलग क्षेत्र है, राजनीतिक, धार्मिक, आर्थिक, इनका इन अलग-अलग क्षेत्र है, इसमें धर्म का महत्व कम होता है। जैसे एक राज्य को ले लेते हैं, पहले राजा था वो पुरोहित के नीचे होता था, परंतु अब आज क्या है, धर्म और राज्य अलग-अलग हो गए हैं। इसीलिए आज जो राजा है या लोकतांत्रिक जो नेता है उसके ऊपर धर्म या पुरोहित का कोई दबाव है नहीं है। दोनों के अलग-अलग क्षेत्र है, दोनों अलग-अलग काम कर रहे हैं। साइंटिफिक कंसेप्ट, कंसेप्ट वैज्ञानिक अवधारणा। धर्मनिरपेक्षीकरण है ये एक वैज्ञानिक अवधारणा है, क्योंकि इसमें घटनाओं की व्याख्या वो धर्म या अंधविश्वास के आधार पर न करके वैज्ञानिक सिद्धांतों, इसमें घटनाओं की व्याख्या वैज्ञानिक सिद्धांतों या फिर वस्तुनिष्ठता या किसी भी घटना के कार्यकरण संबंधों के आधार पर की जाती है। अभी कोई घटना घटित हुई है, जैसे सूर्य ग्रहण लगता है तो वो क्यों लगता है, चंद्र ग्रहण लगता है तो वो क्यों लगता है, तो इसका मतलब इन घटनाओं के पीछे कारणों का पता लगाकर वैज्ञानिक सिद्धांतों और वैज्ञानिक विधियों के द्वारा घटनाओं की व्याख्या की जाती है। तो इसका मतलब धर्मनिरपेक्षीकरण है पूरी तरह से एक वैज्ञानिक अवधारणा है, तटस्थ अवधारणा। धर्मनिरपेक्षीकरण एक मूल्य तटस्थ अवधारणा है। मूल्य तटस्थ का मतलब हो गया इसमें पवित्र अपवित्र की कोई जगह नहीं है, अच्छे बुरे की कोई जगह नहीं है। यह अवधारणा यह पूरी तरह से तटस्थ, मूल्य तटस्थ अवधारणा है। मतलब इसके अंदर क्या सही है क्या गलत है के ऊपर विचार है किया जाता है। मूल्यों का यहाँ पर कोई स्थान नहीं है, पाप पुण्य का यहाँ पर कोई जगह नहीं है। वस्तुनिष्ठता, ऑब्जेक्टिविटी, धर्मनिरपेक्षीकरण की एक महत्वपूर्ण विशेषता ये है कि इसमें वस्तुनिष्ठता पाई जाती है, व्यक्तिनिष्ठता की जगह वस्तुनिष्ठता पाई जाती है। वस्तुनिष्ठता का तात्पर्य ये है कि इसमें निष्पक्षता पाई जाती है, पक्षपात का अभाव पाया जाता है। घटनाओं की व्याख्या है वो पक्षपात के आधार पर नहीं की जाएगी, क्योंकि व्यक्ति शिक्षा के प्रचार प्रसार और वैज्ञानिकता के कारण उसके ज्ञान में वृद्धि हुई है। अब वो घटनाओं की व्याख्या बुद्धि और तर्क के आधार पर करेगा और निष्पक्षता के साथ करेगा। जो घटना जैसी है उसकी घटना वो उसी रूप में उसकी व्याख्या करेगा। घटनाओं की सांसारिक व्याख्या, पहले घटनाओं की व्याख्या है वो परलौकिक के आधार पर की जाती थी। परलौकिक का मतलब दूसरी दुनिया जहाँ पर मृत्यु के पश्चात व्यक्ति जाता है उनके आधार पर की जाती थी। परंतु आज घटनाओं की व्याख्या है, चाहे वो घटनाएँ सामाजिक हो, चाहे मानवीय हो, चाहे धार्मिक हो, उन घटनाओं की व्याख्या सांसारिक आधार पर की जाती है, इसी संसार के आधार पर की जाती है। भावुकता का महत्व नहीं, लेक ऑफ सेंटिमेंट्स। प्राचीन समाज के अंदर धर्मनिरपेक्षता से पूर्व जो घटनाओं की व्याख्या थी उसमें भावनाओं, भावनाएँ प्रधान थी, भावुकता को अधिक स्थान था। परंतु आज के समय में धर्मनिरपेक्षता, धर्मनिरपेक्षीकरण की महत्वपूर्ण विशेषता यह है कि इसमें घटनाओं की व्याख्या करते समय भावनाओं या भावुकता का कोई स्थान नहीं है, बल्कि उनकी जगह वस्तुनिष्ठता, तार्किकता और वास्तविकता का स्थान है। तो ये विशेषताएँ थी। इसके पश्चात हम आगे बढ़ते हैं Factors of Secularisation. जो धर्मनिरपेक्षीकरण है उसके तत्व कौन कौन से हैं, कौन कौन से कारक रहे, कौन कौन से कारण रहे जिनके कारण धर्मनिरपेक्षीकरण बढ़ा है। पश्चिमीकरण, धर्मनिरपेक्षीकरण में पश्चिमीकरण की महत्वपूर्ण भूमिका रही। पश्चिमीकरण का तात्पर्य ये हुआ कि जो वेस्टर्न कंट्रीज है, जो भारत के अंदर धर्म धर्मनिरपेक्षीकरण है, उसमें अंग्रेजी शासन या सभ्यता का महत्वपूर्ण योगदान रहा, क्योंकि अंग्रेजों ने ही भारत को औद्योगिकरण, नगरीकरण या फिर शिक्षा में आमूलचूल, यातायात और संचार के साधनों का विकास किया। परिणाम स्वरूप भारतीय जो संस्कृति है उस पर पश्चिम पश्चिमी संस्कृति का प्रभाव पड़ा और भारत में जातीय बंधन कम हुए, धार्मिक कट्टरता कम हुई और परिणाम स्वरूप भारत है वो धर्मनिरपेक्षीकरण की तरफ बढ़ा। यातायात व संचार के साधनों का विकास।
धर्मनिरपेक्ष की पर, जो प्रक्रिया है धर्मनिरपेक्षीकरण की, इसमें means of transport and communication का रोल बहुत इंपॉर्टेंट होता है। क्योंकि पहले इन संसाधनों के विकास से पूर्व भारतीय जो लोग थे वो कूप मेंढक की तरह थे। मतलब एक यातायात और संचार के साधनों का अभाव में सामाजिक गतिशीलता नहीं थी, वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर नहीं जा पाते थे। इसीलिए उन्हें लगता था भी उन्हीं का धर्म सर्वश्रेष्ठ है, क्योंकि दूसरे धर्मों के लोगों से, दूसरी संस्कृति के लोगों से वो संपर्क में नहीं आए थे। परंतु यातायात और संचार के साधनों के विकास होने के कारण व्यक्ति दूसरी जाति, दूसरी धर्मों, दूसरे देशों, दूसरी संस्कृति के संपर्क में आए और एक ही जगह पर, एक ही बस में, एक ही यातायात के साधन में वो या, सभी धर्मों जातियों के लोग यातायात करने के यात्रा करने लगे। परिणाम स्वरूप जातीय भेदभाव खत्म हुए और जातीय भेदभाव काफ़ी कम हुए और इसके साथ साथ नगरीकरण और औद्योगिकरण के कारण सामाजिक गतिशीलता भी बढ़ी और यातायात और संचार के साधनों के विकास के कारण व्यक्ति उद्योगों और फैक्ट्रियों में जाकर काम करने लगे और वहाँ पर सभी धर्मों जातियों के लोग मिलजुल कर काम करने लगे। परिणाम स्वरूप क्या हुआ कि उनके जातीय बंधन कम हुए, धार्मिक सहनशीलता बढ़ी, सभी धर्मों के लोग आपस में मिलजुल कर काम करने लगे। तो यातायात और संचार के साधनों ने भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई धर्मनिरपेक्षीकरण में। आधुनिक शिक्षा प्रणाली, मॉडर्न एजुकेशन सिस्टम है, ये भी धर्मनिरपेक्षीकरण के लिए उत्तरदायी कारक है, क्योंकि परंपरागत शिक्षा के अंदर क्या होता था, परंपरागत भारतीय शिक्षा थी वो आध्यात्मिक अध्यात्म पर आधारित थी। आध्यात्मिक मूल्यों की शिक्षा दी जाती थी, मानवीय मूल्यों की शिक्षा दी जाती थी और जो शिक्षा है वो केवल ब्राह्मणों के द्वारा या द्विज तक ही सीमित थी, उन्हीं के द्वारा दी जाती थी और कुछ एक वर्ग विशेष को शिक्षा से वंचित भी किया जा, किया गया था। परंतु पश्चिमी शिक्षा के प्रभाव के कारण, अंग्रेजी शासन के कारण भारत में शिक्षा का प्रचार प्रसार बढ़ा और जो मॉडर्न एजुकेशन सिस्टम है उसमें सह शिक्षा का प्रचलन बढ़ा। सह शिक्षा का मतलब ये हुआ भी साथ साथ मिलकर लड़के और लड़की एक ही जगह पर शिक्षा ग्रहण करते हैं, सभी धर्मों जातियों के लोग हैं वो मिलकर एक साथ शिक्षा ग्रहण करते हैं। तो इससे जो अंतर्जातीय संबंध बढ़े, अंतर्जातीय विवाह भी बढ़े, क्योंकि जो लड़के लड़की साथ में शिक्षा ग्रहण करते हैं उनमें आपस में अफेयर होने के कारण उन्होंने शादियां भी की, समाज द्वारा इसको स्वीकृति मिली। और अलग अलग धर्मों के जो लड़के और लड़कियां वो भी आपस में शादियां करने लगे। परिणाम स्वरूप क्या हुआ, छुआछूत, अस्पृश्यता, पवित्रता पवित्रता आदि की भावनाओं में काफ़ी परिवर्तन आया और ये सब परिवर्तन आधुनिक शिक्षा के ही परिणाम रहा। धार्मिक व सामाजिक आंदोलन, धार्मिक व सामाजिक आंदोलनों ने भी अहम भूमिका निभाई धर्मनिरपेक्षीकरण में। इनमें राजा राम मोहन राय, स्वामी दयानंद सरस्वती, गोविंद रानाडे, महात्मा गांधी, सर सैयद अहमद खान या फिर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, इन नेताओं के द्वारा चलाए गए, महान व्यक्तियों के द्वारा चलाए गए आंदोलनों ने धर्मनिरपेक्षीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। क्योंकि जब भीमराव अंबेडकर ने मंदिर प्रवेश आंदोलन चलाया।
तो सभी को मंदिरों में प्रवेश की इजाज़त मिली। इसका तात्पर्य ये हुआ कि समानता बढ़ी। इसी तरह से विभिन्न धार्मिक आंदोलन चलाए गए और इन आंदोलनों में आर्य समाज, ब्रह्म समाज, प्रार्थना समाज, रामकृष्ण मिशन, थियो, थियोसोफिकल समाज, सर्वोदय आंदोलन, इन सब जो संस्थाओं का निर्माण किया गया, इनका उद्देश्य क्या था? सभी को समानता का हक दिलाना और समाज में व्याप्त बुराइयों का अंत करना। और इन्हीं के कारण विधवा पुनर्विवाह की शुरुआत की गई, बाल विवाह निषेध हुआ और जो छुआछूत अस्पृश्यता जैसी समस्याएँ थी, सामाजिक समस्याएँ थी, उनका अंत किया गया और समाज के अंदर समानता और भाईचारा बढ़ा, भेदभाव की समाप्ति हुई। सरकारी प्रयास, गवर्नमेंट एफर्ट्स का काफ़ी योगदान रहा। सरकारी प्रयास का इसका तात्पर्य जो सरकारी प्रयास किए गए थे उन्होंने अहम भूमिका निभाई धर्मनिरपेक्षीकरण में। इन सरकारी प्रयासों में थे जाति निर्योग्यता उन्मूलन अधिनियम 1850, हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन, विशेष विवाह अधिनियम उन्नीस सौ चौवन, हिंदू विवाह अधिनियम 1955, अस्पृश्यता अपराध अधिनियम 1955 आदि द्वारा हिंदुओं के परंपरागत धर्म, विवाह और छुआछूत संबंधी विचारों में परिवर्तन हुए। इसके साथ साथ भारतीय संविधान की धारा 15 के अनुसार राज्य वो धर्म, जाति, लिंग, प्रजाति, मूल आदि के आधार पर व्यक्ति के साथ किसी भी तरह का कोई भेदभाव नहीं करेगा। हालाँकि कमज़ोर जो वर्ग है, जो पिछड़े हुए वर्ग है, उनके लिए विशेष आरक्षण की व्यवस्था भी की गई है। तो सरकारी प्रयास थे, उन्होंने भी धर्मनिरपेक्षीकरण को, भेदभाव को समाप्त करने, सामाजिक भेदभाव को समाप्त करके धर्मनिरपेक्षीकरण को बढ़ाने में अहम योगदान दिया। राजनीतिक दल, कई राजनीतिक दलों ने धर्मनिरपेक्षीकरण पर बल दिया। धर्मनिरपेक्षीकरण का तात्पर्य ये हुआ कि वो सभी राजनीतिक दल है, सभी को समान समझने लगे। सभी को समान समझने का मतलब किसी भी तरह का कोई भेदभाव उनमें आपस में नहीं किया जाता था। तो इस, इस, इन राजनीतिक दलों में जैसे भीमराव अंबेडकर राजनीतिक नेता भी रहे, जैसे पंडित जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, इस तरह के जो ये नेता थे, इन नेताओं ने सभी धर्मों को, के लोगों को साथ लेकर आगे बढ़ने के लिए एक आगे बढ़ने के लिए काम किया। और हम देखते हैं कि भारतीय राजनीति की बात यदि हम करें तो पंडित नेहरू हो, चाहे राधा कृष्ण जी हो, चाहे जाकिर हुसैन हो, चाहे इंदिरा गांधी जी हो, चाहे अब्दुल कलाम जी हो, महात्मा गांधी जी हो, इन सभी ने पंथ निरपेक्षता या धर्म निरपेक्षीकरण पर बल दिया और एक इसे एक आंदोलन के रूप में आगे बढ़ाया। स्वतंत्रता आंदोलन, फ्रीडम मूवमेंट्स, देश के लिए जो स्वतंत्रता आंदोलन हुए उसमें सभी धर्मों के लोग, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, इन सभी लोगों ने आपस में मिलजुल कर स्वतंत्रता की लड़ाइयाँ लड़ी। और जब मिलजुल कर जब आज़ादी की लड़ाई लड़ी तो धार्मिक भेदभाव कम हुए, धार्मिक संपर्क बढ़े और धार्मिक घनिष्ठता, धार्मिक प्रेम बढ़े आपस में। और विभिन्न जातियों के लोगों ने भी मिलकर स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लिया। तो इसका परिणाम ये रहा कि जातीय भेदभाव है वो भी कम हुए। तो स्वतंत्रता आंदोलन में धर्मनिरपेक्षीकरण को बढ़ाने में सभी जाति धर्म लोगों को एक साथ लेने में महात्मा गांधी का योगदान है वो अनुपम है। धार्मिक विभिन्नता, रिलीजियस डाइवर्सिटी। भारत में धर्मनिरपेक्षीकरण का एक और महत्वपूर्ण कारण धार्मिक विभिन्नता रहा, क्योंकि भारत में विभिन्न धर्मों के लोग, विभिन्न धर्मों के अनुयायी एक साथ रहते हैं। जैसे हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, ये सभी लोग जब एक साथ रहते हैं तो आपस में एक दूसरे से इनमें सहन सहिष्णुता पनपी है, सहनशीलता बढ़ी है। इसका तात्पर्य ये हुआ कि अब धार्मिक कट्टरता में कमी आई और सभी लोग केवल अपने धर्म की भलाई के लिए काम नहीं करते, अपने धर्म को ही सर्वश्रेष्ठ नहीं मानते, बल्कि दूसरे के धर्म का भी सम्मान करते हैं और तर्क के आधार पर एक दूसरे धर्म की जो अच्छी बातें थी उनको ग्रहण कर रहे हैं और जो बातें उन्हें अच्छी नहीं लग रही है उनको भी वो सहन कर रहे हैं। मतलब धार्मिक सहनशीलता या सही सहिष्णुता बढ़ी है। इसके पश्चात धार्मिक संगठनों का अभाव। भारतीय हिंदू समाज की बात करें तो इसमें धार्मिक संगठनों का अभाव है। मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, ये जो धर्म है इसमें धार्मिक संगठन पाए जाते हैं, परंतु भारतीय हिंदू, भारत जो है इसमें हिंदू जो धर्म को मानने वाले लोग हैं उनकी संख्या बहुत ज़्यादा है। और अच्छी बात यह है कि भारत में धार्मिक आधार पर कोई संगठन नहीं बना हुआ है, विशेषकर हिंदुओं में। इसीलिए जो हिंदू है उसमें बहुत सारे लोग हैं वो धर्म परिवर्तन भी कर रहे हैं, जिसके धर्म परिवर्तन कर रहे हैं, परिणाम स्वरूप जो धर्म परिवर्तन के कारण जो जातीय भेदभाव होते हैं, धार्मिक जातीय भेदभाव होते हैं, उनमें कमी आई है। ब्राह्मणों द्वारा किए जाने वाले अत्याचार में भी कमी आई है। दूसरे जो पढ़े लिखे लोग हैं उनमें भी धार्मिक कट्टरता अब कम हुई है। तो ये सभी जो कारण हैं ये धर्मनिरपेक्षता को बढ़ावा देने वाले हैं। संस्कृतिकरण, संस्कृतिकरण की अवधारणा एम एन श्रीनिवासन की है। उन्होंने कहा था कि निम्न जाति के लोग जो अछूत माने जाते थे, जिनके आधार पर समाज, विशेषकर हिंदू समाज में जाति के आधार पर भेदभाव किया जाता है, उन समाजों ने उच्च जातियों की नकल करनी शुरू कर दी और धीरे धीरे उन्हीं की तरह खान पान, उन्हीं की तरह रहन सहन, उन्हीं की तरह रीति रिवाजों, परंपराओं का मानना शुरू कर दिया और अपने आप को उच्च जाति घोषित कर दिया। इसका मतलब इस प्रक्रिया से जातीय भेदभाव खत्म हुए, परिणाम स्वरूप धर्मनिरपेक्षता बढ़ी। भारतीय संस्कृति का धर्मनिरपेक्षीकरण। भारतीय संस्कृति है वो धर्म प्रधान संस्कृति रही है। धर्म प्रधान संस्कृति का तात्पर्य ये हुआ कि भारतीय संस्कृति में धर्म का बहुत अधिक महत्व रहा है। इसमें रीति रिवाजों में, परंपराओं में, आचार व्यवहार में धर्म का महत्व रहा है। परंतु पश्चिमी संस्कृति में प्रभाव प्रभाव के कारण भारतीय संस्कृति में पर्याप्त धर्मनिरपेक्षीकरण हुआ। यहाँ की संस्कृति में चलचित्र, समाचार पत्र, रेडियो, टेलीविज़न आदि परिवर्तन आदि तत्वों का भारतीय संस्कृति में परिवर्तन में महत्वपूर्ण योगदान रहा, क्योंकि इन सभी साधनों ने मीडिया के द्वारा विभिन्न धर्मों, जाति, संप्रदाय की अच्छाई बुराइयों के बारे में बताया, जिसके कारण विभिन्न जातियाँ, विभिन्न धर्म आपस में एक दूसरे के संपर्क में आए और स्वतंत्रता के बाद इसी का परिणाम रहा कि भारत ने अपने आप को धर्मनिरपेक्ष राज्य घोषित किया या सेक्युलर रिपब्लिक घोषित किया अपने आप को। इसके पश्चात औद्योगिकरण और नगरीकरण, इंडस्ट्रियलाइजेशन एंड अर्बनाइजेशन, औद्योगिकरण और नगरीकरण है वो भी एक महत्वपूर्ण कारक है धर्मनिरपेक्षीकरण के, क्योंकि औद्योगिकरण और नगरीकरण के क्या कारण जो परंपरागत भारतीय समाज है जिसमें व्यवसाय चयन की स्वतंत्रता नहीं थी और वंशानुक्रम व्यवसाय थे, तो औद्योगिकरण और नगरीकरण के कारण व्यक्ति के अंदर शिक्षा का प्रचार प्रसार बढ़ा और शिक्षा के प्रचार प्रसार बढ़ने के कारण और उद्योगों और नगरों में रोजगार के अधिक अवसर उपलब्ध होने के कारण विभिन्न जाति विभिन्न धर्मों के लोग हैं वो शहर के अंदर या उद्योगों में जाकर काम करने लगे। उद्योगों में एक साथ विभिन्न जाति धर्मों के लोगों के रहने के कारण धार्मिक भेदभाव भी कम हुए और जातीय भेदभाव में भी कमी आई। परिणाम स्वरूप एक साथ काम करने के कारण विभिन्न जाति विभिन्न धर्मों के लोगों के आपस में वैवाहिक संबंध भी बने, जिससे सामाजिक भेदभाव कम हुए और धर्मनिरपेक्षीकरण या धार्मिक खुलापन बढ़ा और व्यक्ति के अंदर ज्ञान का प्रचार प्रसार होने के कारण उसके जीवन में धर्म के स्थान पर तर्क या ज्ञान का महत्व बढ़ा। इसके पश्चात इम्पैक्ट ऑफ सेकुलराइजेशन, जो सेकुलराइजेशन है या धर्मनिरपेक्षीकरण है उसका भारतीय समाज के ऊपर क्या प्रभाव पड़ा। धर्मनिरपेक्षीकरण ने भारतीय समाज जो रूढ़िवादी था, परंपरावादी था, परिवर्तन विरोधी था, उसमें आमूलचूल परिवर्तन किया। आमूलचूल परिवर्तन करने का तात्पर्य ये हुआ कि यह भारतीय समाज को पश्चिमी समाज की तरह खुलापन लेकर आया। जातीय भेदभाव खत्म हुए, धार्मिक भेदभाव खत्म हुए, वैवाहिक संस्थाओं में काफ़ी परिवर्तन आया, पारिवारिक संस्था में परिवार थे जो संयुक्त परिवार से टूटकर एकल परिवार में परिवर्तित हो गए। इसका तात्पर्य ये हुआ कि सेकुलराइजेशन के कारण, धर्मनिरपेक्षीकरण के कारण भारत में पहले जिन घटनाओं, सामाजिक या मानवीय घटनाओं की व्याख्या धर्म के आधार पर की जाती थी, उन घटनाओं की व्याख्या धर्म के जगह तर्क या विज्ञान के आधार पर की जाने लगी। परिणाम स्वरूप भारत वर्तमान में भारत के अंदर लोगों में धर्म का महत्व बढ़ा है, धर्म का महत्व घटा है और विज्ञान या तर्क का महत्व बढ़ा है। तो पहला इसके अंदर हम करते हैं पवित्रता और अपवित्रता की धारणा में परिवर्तन। अब पवित्रता और अपवित्रता की धारणा में धर्मनिरपेक्षीकरण के कारण आमूलचूल परिवर्तन हुआ, क्योंकि पवित्रता और अपवित्रता की धारणा भारतीय समाज की रीढ़ की हड्डी रही है। इसमें एक जाति विशेष के लोगों को हाथ लगाने से पवित्र माना जाता था और फिर अपवित्र माना जाता था, और बाद में उसको नहलाकर या उस पर गंगा जल का छिड़काव करके उसको पवित्र किया जाता था। परंतु आजकल ज्ञान के प्रचार प्रसार के कारण, जातीय भेदभाव खत्म होने के कारण यह पवित्रता और अपवित्रता की धारणा में अब परिवर्तन हुआ है। अब किसी भी काम को पवित्र या अपवित्र भी नहीं माना जाता। जैसे पहले शूद्रों के द्वारा किए जाने वाले काम को अपवित्र माना जाता था, आज वर्तमान समय में हम देखते हैं जॉब के लिए, नौकरी के लिए पीएन का काम है वो ब्राह्मण भी करते हैं और आईएएस, आईपीएस पोस्ट पर जो निम्न जाति के वो भी पहुँचते हैं। तो इसका तात्पर्य ये हुआ कि पवित्रता और अपवित्रता की धारणा में परिवर्तन आया। जीवन चक्र व संस्कारों में परिवर्तन धर्मनिरपेक्षीकरण के कारण भारत में जीवन चक्र और संस्कारों में परिवर्तन आया, क्योंकि पहले जीवन के प्रत्येक पक्ष में धर्म का महत्व होता था। जैसे अनेक धार्मिक संस्थान कर किए जाते थे, जैसे गर्भाधान के समय, नामकरण के समय, उपनयन, समावर्तन, विवाह या अंतिम संस्कार के समय अनेक धार्मिक गतिविधियाँ की जाती थी। परंतु धर्मनिरपेक्षीकरण के कारण अब इन गतिविधियों में, धार्मिक क्रियाओं में काफ़ी कमी आई है। धार्मिक जीवन में धर्मनिरपेक्षीकरण, आज प्रत्येक व्यक्ति के धार्मिक जीवन में धर्मनिरपेक्षीकरण बढ़ रहा है। पहले जहाँ पर घंटों घंटों देवी देवता के सामने आसन पर बैठकर पूजा अर्चना की जाती थी और हर प्रकार के भजन किए जाते थे, धार्मिक कथाएँ गाई जाती थी, अब उन सब की जगह काफ़ी परिवर्तन आया है, क्योंकि आज भजन या फिर धार्मिक कथाओं का जो कार्यक्रम है वो टीवी चैनलों के द्वारा या आकाशवाणी के द्वारा घर से ही सुन लिया जाता है। पहले पंडितों को जो बहुत ज़्यादा दान दक्षिणा दी जाती थी, आज उनकी जगह पर बच्चे हम जो व्यक्ति है वो अपने बच्चों के ऊपर, बच्चों की शिक्षा के ऊपर विधवा आश्रमों में या अनाथालयों में या गौशाला में यहाँ पर दान देना उचित समझने लगे हैं। जाति संरचना पर प्रभाव, धर्मनिरपेक्षीकरण का भारत में जाति संरचना पर काफ़ी प्रभाव पड़ा है। जातीय निर्योग्यताएँ समाप्त हुई है, जातीय भेदभाव समाप्त हुए है, अंतर्जातीय विवाहों का प्रचलन बढ़ा है और जाति के आधार पर जो व्यवसाय चयन की बाध्यता थी वो भी समाप्त हुई है। इस योगदान में महात्मा गांधी और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का योगदान अनुपम रहा है। परिवार की संरचना में परिवर्तन, चेंज इन फैमिली स्ट्रक्चर, धर्मनिरपेक्षीकरण का परिवार की संरचना पर भी काफ़ी प्रभाव पड़ा। पहले जहाँ पर संयुक्त परिवार थे, संयुक्त परिवार की एक बाध्यता भी थी, क्योंकि पहले ग्रामीण क्षेत्र के अंदर लोग कृषि व्यवसाय पर निर्भर थे और खेती अब वो एक व्यक्ति से नहीं होती थी, उसके लिए बहुत सारे व्यक्तियों की ज़रूरत पड़ती थी, इसीलिए सभी व्यक्ति एक साथ मिलकर रहते थे, जिसे संयुक्त परिवार कहा जाता था। परंतु औद्योगिकरण, नगरीकरण और धर्मनिरपेक्षीकरण के कारण संयुक्त परिवार टूटे और संयुक्त परिवार टूटकर एकल परिवार में परिवर्तित हुए। इसके साथ साथ परिवार में तलाक जैसी घटनाएँ भी बढ़ी है, परिवार का विघटन भी बढ़ा है। वैवाहिक संस्था पर प्रभाव, धर्मनिरपेक्षीकरण का वैवाहिक संस्था पर प्रभाव पड़ा। जहाँ पर पहले वैवाहिक जो विवाह है वो दो परिवारों को दो परिवारों को जोड़ने वाली संस्था या दो रिश्तेदारों को जोड़ने वाली संस्था मानी जाती थी। वहीं अब विवाह है वो दो व्यक्तियों को मिलाने वाली संस्था मानी जाने लगी है। अब विवाह में लड़के लड़की का, जिन लड़के और लड़की का आपस में शादी होनी उनका महत्व बढ़ा है, बल्कि पहले उनकी शादी के अंदर रिश्तेदारों या परिवार का महत्व अधिक होता था। इसके साथ साथ वर्तमान में अंतर्जातीय विवाह, प्रेम विवाह या फिर विलंब विवाह, लिव इन रिलेशनशिप, कुंवारा रहना या इस तरह के विवाह का प्रचलन भी बढ़ा है और समाज के द्वारा भी इसे स्वीकृति मिली है। Impacts on women secularisation या धर्मनिरपेक्षीकरण का महिलाओं पर बहुत अच्छा सकारात्मक प्रभाव पड़ा, क्योंकि इससे महिलाएँ लोगों के विचारों में खुलापन आया, लैंगिक भेदभाव समाप्त हुआ और महिलाएँ हर एक क्षेत्र, महिलाओं की शिक्षा की तरफ ध्यान दिया जाने लगा और महिलाएँ आज हर एक क्षेत्र में पुरुषों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर काम करती है और आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर हुई है, जिसके कारण उनका जो उत्पीड़न था या प्रताड़ना थी या घरेलू हिंसा थी उसमें काफ़ी कमी आई है। ग्रामीण समुदाय में परिवर्तन, चेंज इन रूरल कम्युनिटी, धर्मनिरपेक्षीकरण के कारण ग्रामीण समुदाय में भी काफ़ी परिवर्तन आया। इसका कारण ये ये रहा कि ग्रामीण क्षेत्र में पंचायती राज व्यवस्था लागू की गई, तो अब लोग गाँव के अंदर बैठकर अपने हितों अधिकारों के प्रति जागरूक हुए हैं। आज गाँव के अंदर हम देखते हैं तो देश विदेश की राजनीति की चर्चा होती है, अपने हकों की चर्चा होती है, अधिकारों की चर्चा होती है। इसमें सरकारी प्रयासों ने, मीडिया ने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। आज गाँव जो पहले कृषि प्रधान होते थे, आज गाँव के अंदर भी अलग अलग उद्योग धंधे लगने शुरू हुए हैं और गाँव के लोग हैं उन्होंने भी लघु और कुटीर उद्योगों की तरफ ध्यान दिया है। कृषि कार्यों से हटकर वो अन्य इनकम के सोर्स भी अपनाने लगे हैं। इसके साथ साथ गाँव में जो अंधविश्वास का बोलबाला था, जो धर्म का बहुत ज़्यादा हस्तक्षेप था, उसमें कमी आई है। गाँव के अंदर भी शिक्षा के प्रचार प्रसार के कारण लोगों में तार्किकता और वैज्ञानिकता का संचार हुआ है। सेल्फ असेसमेंट सेशन में हम बढ़ते हैं। धर्मनिरपेक्षीकरण का सबसे पहले प्रयोग किसने किया था, ये आपको कमेंट बॉक्स में भी लिखकर डालना है। धर्मनिरपेक्षीकरण का क्या अर्थ है, ये दो नंबर का क्वेश्चन आ सकता है। अब देखिए, धर्मनिरपेक्षीकरण और लौकिकीकरण, पंथ निरपेक्षता एक ही चीज़ है, तीनों, धर्मनिरपेक्षीकरण या पंथ निरपेक्षीकरण या लौकिकीकरण। धर्मनिरपेक्षीकरण में कोई दो तत्व या विशेषताएं बताएं। धर्मनिरपेक्षीकरण या लौकिकरण को बढ़ावा देने वाले किन्हीं तीन कारकों का वर्णन करें। भारतीय समाज पर धर्मनिरपेक्षीकरण के क्या प्रभाव पड़े, दो नंबर का क्वेश्चन। धर्मनिरपेक्षीकरण का अर्थ बताते हुए इसकी विशेषताएं और कारकों को बताएं, या विशेषताएं या कारक अलग अलग भी पूछे जा सकते हैं। कारक का मतलब कारण। धर्मनिरपेक्षीकरण क्या है, सामाजिक परिवर्तन में धर्मनिरपेक्षीकरण के महत्व को बताएं, या धर्मनिरपेक्षीकरण के भारत की सामाजिक व्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़े। जब प्रभावों की बात करते हैं तो हमने औद्योगिकरण के किए थे, नगरीकरण के किए थे, आधुनिकीकरण किए थे, वो सारे प्रभाव उसमें इसमें आप लिख सकते हैं। भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, विषय पर एक निबंध लिखो या फिर धर्मनिरपेक्षीकरण पर एक निबंध लिखो, इस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। किसी भी तरह का कोई डाउट हो आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।